आज हम हरे मटर की बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। हमने यहाँ पर एक कटोरी हरा मटर ले लिया है। यहाँ पर हमने फ्रेश मटर लिया है। यदि आपके पास फ्रोजिंग मटर हो तो आप फ्रोजिंग मटर से भी यह बना करके तैयार कर सकते हैं। और दो हमने हरी मिर्च ली है। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये हमने मीडियम साइज़ के तीन टमाटर ले लिए हैं। टमाटर भी आप अपने इच्छा के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखो जो हमने मटर लिया है कितना अच्छा एकदम बिल्कुल फ्रेश मटर है। आप किसी भी तरीके की इसकी रेसिपी बना करके तैयार कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बार याद दिला दूं, प्लीज़ यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दिया करें। देखो हमने इस तरीके से एकदम बिल्कुल फ्रेश मटर को लेकर के तैयार किया है। इस मटर को यदि हम बॉईल करना चाहते हैं तो बॉईल भी कर सकते हैं। देखो हमने दो मीडियम साइज़ के आलू को और जितनी हमने वो मटर ली थी इनको हमने दोनों को साथ में बॉईल कर लिया है। आलूओं को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके बॉईल किया है और आलू को हमने छील भी लिया था, इसलिए हमने दोनों चीज़ों को अच्छे से बॉईल करके तैयार कर लिया है। हमें इसमें बॉईल करने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी बॉईल हो जाती है जब आप इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में आलूओं को कट करेंगे। गैस पर हमने थोड़ा सा ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। बहुत ही कम ऑयल में आज की यह रेसिपी बन करके तैयार हो जाएगी, क्योंकि जो हमारे मटर हैं और आलू है हमने पहले से इनको बॉईल करके रख लिया है। हमारा ये जो ऑयल है अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हमने आधी चम्मच जीरा डाल दिया है, एक हमने तेज पत्ता डाल दिया है और हम इनको अच्छे से चटकने देंगे। जब ये हमारी सारी चीज़ें अच्छे से चटक जाएंगी तो हमने एक बड़ी प्याज को इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। दो तीन हमने अदरक या लहसुन की कलियां ले ली हैं, उनको भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इनको हम तेल में तेज़ गैस पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अदरक और लहसुन का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और हमने जो हरी मिर्च ली थी, हरी मिर्च को भी इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। और देखो जो हमारी प्याज है बहुत ही जल्दी तेज़ गैस पर भून करके तैयार हो जाती है। और जो हमने टमाटरों को कट किया था, अब हम इसमें टमाटर भी डाल दें और थोड़ी देर तक टमाटरों को भी सॉफ्ट करेंगे। बहुत ही जल्दी टमाटर तो हमारे गल पक करके तैयार हो जाते हैं। हमें टमाटर को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, थोड़ा सा ही हमें पकाना है। जब ये हमारे थोड़े से पक जाएंगे तो हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से जो हमारे टमाटर हैं और ही जल्दी अच्छे से पक करके तैयार हो जाएंगे। हमने नमक को डाल दिया है, नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। इसमें बहुत ज़्यादा स्पेशल मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़ा सा हमने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है और नमक और हल्दी पाउडर को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। उतने ही देर में जो हमारे टमाटर थे, टमाटर भी पक करके तैयार हो चुके हैं।
और जो हमने मटर और आलू को बॉईल करके रखा था, उनको भी हम इसी में डाल देंगे। ये तो हमारे बहुत ही अच्छे से पहले से पके हुए हैं, इनको पकने में बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आज हम बहुत ही अच्छी भंडारे वाली आलू और मटर की सूखी सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही कम ऑयल मसाले में आज ये बन करके तैयार हो जाएगी और बहुत ही झटपट तैयार होगी। ज़्यादा से ज़्यादा हमें पाँच छः मिनट ही लगेंगे और जो हमारी सब्ज़ी है अच्छे से पक करके तैयार हो जाएगी। खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। आप इसे दाल चावल के साथ खाएँगे तो खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। आप रोटी पूड़ी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ भी खाने में सूखी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है। जब आप आलू और मटर को थोड़ा सा बॉईल कर लेते हैं तो और ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। इसमें हम थोड़े से सूखे मसाले डाल देंगे। आधी चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है और हम इनको मिक्स कर देंगे। लास्ट में हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। इतने ही मसाले में हमारी जो आलू और मटर की सब्ज़ी है बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। यकीन मानिए दोस्तों, आप एक बार बनाकर तो देखना, इतनी टेस्टी लगेगी कि आप हमेशा इसी तरीके से बॉईल करके ही बनाएँगे। ना तो इसमें ज़्यादा तेल होता है, जब आप इनको बॉईल नहीं करते हैं और तेल में फ्राई करते हैं तो उसमें दोगुना तेल हो जाता है और सूखी सब्ज़ी में बहुत ही ज़्यादा कहने लगते हैं, ऑयल लगता है। लेकिन जब आप इस तरीके से बॉईल करके बनाएँगे तो इसमें बहुत ही कम ऑयल में आपकी जो सूखी सब्ज़ी है बन करके तैयार हो जाएगी। और जो हमारे मसाले हैं, धीमी गैस पर हमने मसालों को अच्छे से भून लिया है। मसाले से अच्छे से खुशबू भी आने लगी है। और देखो जो हमारी सारी चीज़ें हैं बहुत ही अच्छे से पक चुकी हैं और बिल्कुल भी गली नहीं है, कितनी अच्छी एकदम बिल्कुल खड़ी खड़ी दिख रही हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आप हमेशा इसी तरीके से बनाएंगे, एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। और देखो हमारी सारी चीज़ें अच्छे से जब पक जाएं तो हम थोड़ी सी हरी पत्ती डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। हरी पत्ती से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। देखिए दोस्तों, हमारी कितनी अच्छी सूखी सब्जी बन करके तैयार हो चुकी है। पूड़ी पराठे खाने, पूड़ी पराठे के साथ खाने में तो मज़ा ही आ जाएगा। देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से में खुशबू भी आने लगी है। और हमने जो हरी पत्ती डाली थी, हरी पत्ती को भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। जब आप इसको थालियों में परोसेंगे तो इसकी खुशबू अलग ही आएगी और खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। और दोस्तों, मैं फिर से एक बार आपको याद दिला दूं, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी थी लगे तो एक लाइक तो ज़रूर कर दिया करें, यदि अच्छी ना लगे तो डिसलाइक भी कर दिया करें। देखो हमारी सूखी सब्ज़ी अच्छे से बन करके तैयार हो चुकी है। और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।